Hello everyone, this is Seema and I welcome you all in the Civil Academy YouTube channel. And आज हम बात करने वाले हैं फिर से वन डे वन न्यूज़ की, जो एवरी डे हमारा एक टॉपिक होता है वन डे वन न्यूज़ का, उस पर हम बात करेंगे। शुरू करें उससे पहले थोड़ा सा मेरे बारे में। I am the faculty at Civil Academy and I have three years teaching experience. And जो सब्जेक्ट्स मैं यहाँ पर लेती हूँ वो हैं general science, international relations, internal security and आपका एनवायरनमेंट, ज्योग्राफी, ये सारे सब्जेक्ट्स यहाँ पे मैं लेती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वन डे वन न्यूज़। आज जो हमारा वन डे वन न्यूज़ का टॉपिक है that is related to Food Tech Summit and Pradhan Mantri formalisation of food processing enterprises scheme, या शॉर्ट में इसे मैं बोलूँ तो it is your PMFME। तो दो, एक तो आपका बात करेंगे हम Food Tech Summit के बारे में, जिसे ऑर्गेनाइज किया गया है PMFME, यानी कि प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री formalisation of food processing enterprises scheme के अंतर्गत। इन दोनों मुद्दों पर हमें बात करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं कि न्यूज़ में क्यों था। देखिए, इसका डिटेल्ड नोट्स ना स्टूडेंट्स आपको, आप एक काम करेंगे, ये जो Telegram चैनल है civil academy का, आप इसको ज्वाइन कर लीजिए। तो यहाँ पर जो भी डिस्कशन होता है यूट्यूब पर, उसके डिटेल्ड नोट्स आपको वहाँ पे अवेलेबल हो जाते हैं। तो डिटेल्ड नोट्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे इस टॉपिक के। आप सिर्फ यहाँ पर इस टॉपिक को समझ लीजिए थोड़ा सा, ठीक है, ओके। चलिए तो शुरू करते हैं। Food Tech Summit न्यूज़ में इसलिए था because देखिए सिक्सटीन्थ ऑफ अक्टूबर को होता है हमारा वर्ल्ड फूड डे, और सिक्सटीन्थ अक्टूबर को वर्ल्ड फूड डे के उपलक्ष्य में जो ministry of food processing and industries है, इन्होंने ऑर्गेनाइज किया Food Tech Summit. Food Tech Summit का मतलब क्या है? ऐसा समिट ऑर्गेनाइज किया गया, मतलब लोगों को जोड़ा गया और इस बात पर चर्चा की गई, सारे लोगों को जोड़ करके इस बात पर चर्चा की गई कि जो फूड की प्रोसेसिंग होती है, फूड को जो प्रोसेस किया जाता है उसको और बेहतर कैसे किया जा सके, उसमें होने वाली जो भी समस्याएं हैं, जो लोग उससे जुड़े हुए हैं उनकी जो भी समस्याएं हैं उनको ध्यान में रख करके बातचीत की गई। एक तरीके से एक आप सम्मेलन कह सकते हैं, वो ऑर्गेनाइज किया ministry of food processing industries ने। किस लिए ऑर्गेनाइज किया? जिससे कि इंडिया में फूड प्रोसेसिंग और बेहतर तरीके से हो सके और उसमें आने वाली समस्याओं को दूर किया जा सके, ठीक। इसका ऑर्गेनाइजेशन या फिर इसको किस स्कीम के अंतर्गत ऑर्गेनाइज किया गया, तो ध्यान रखेंगे PMFME, प्रधानमंत्री formalisation of micro food processing enterprises, उसके अंतर्गत इसे ऑर्गेनाइज किया गया है, ठीक है। तो अब हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो हो जाती है वो हो जाती है ये स्कीम जो कि PMFME scheme है, ठीक।
एम मैंने आपको बता दिया, डिटेल नोट्स आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। हम अब आगे चलते हैं पीएमएफएमई पर। ये जो पीएमएफएमई स्कीम है इसे लॉन्च किया गया था स्टूडेंट आत्मनिर्भर भारत के अंतर्गत। कब लॉन्च किया गया था? 29 जून 2020 को। तो एक दो पॉइंट यहाँ पर आपके लिए इम्पॉर्टेंट हुए कि किसने कब ऑर्गेनाइज या फिर कब लाई गई थी स्कीम। तो ये स्कीम लाई गई थी 29 जून 2020 को ये स्कीम लाई गई थी। एंड किसके अंतर्गत लाई गई थी? तो आत्मनिर्भर भारत के अंतर्गत लाई गई थी। दो बातें यहाँ पर ये हुई। तीसरी बात देखते हैं, ये जो आपकी स्कीम है करेंटली कहाँ कहाँ पर इम्प्लीमेंटेड है? तो करेंटली ये 35 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को मिलाकर के इन जगह पर ये इम्प्लीमेंटेड है आपकी। ठीक, तो करेंटली कहाँ कहाँ पर इम्प्लीमेंट है? 35 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज मिलाकर के। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात यह है कि नोडल मिनिस्ट्री क्या है इसके लिए। तो इस स्कीम के लिए आपकी नोडल मिनिस्ट्री है ministry of food processing and industries. ठीक, तो तीन बातें यहाँ पे हुई। पहला कि आपकी कब ऑर्गेनाइज हुई थी या कब आपकी लॉन्च की गई थी। दूसरा किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है ये चीज़ हमने देखी, और किसके अंतर्गत इसे लॉन्च किया गया था, तो आत्मनिर्भर भारत के अंतर्गत इसे लॉन्च किया गया था। तीन बातें ये हुई। अब चलते हैं नेक्स्ट बात जो इम्पोर्टेंट है आपके लिए, वो है कि फंडिंग डिटेल्स क्या है, यानी फंड किस तरीके से प्राप्त होता है इस वाली स्कीम के लिए, पीएमएफएमई के लिए फंड कैसे प्राप्त होता है। तो पहली इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये एक आपकी सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम होने का मतलब क्या है? देखिए, स्कीम दो तरीके की होती है, एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम होती है आपकी और एक आपकी होती है सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम। जो सेंट्रल सेक्टर स्कीम होती है उसे पूरी तरीके से आपका जो सेंट्रली सेक्टर, सेंट्रल सेक्टर होती है उसे पूरी तरीके से केंद्र सरकार पैसा देती है, लेकिन जो सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम्स होती हैं स्टूडेंट्स उसके लिए स्टेट भी कंट्रीब्यूट करता है और उसके लिए सेंटर भी कंट्रीब्यूट करता है। अब कितना स्टेट कंट्रीब्यूट करेगा, कितना सेंटर कंट्रीब्यूट करेगा, ये स्कीम टू स्कीम भी वेरी करता है। दूसरा, ये वेरी करता है कैसा स्टेट है। अगर बहुत वेल्दी स्टेट होगा सच एज उत्तर प्रदेश, केरला, कर्नाटक, ये सब वेल्दी स्टेट्स हैं, है ना, तो वेल्दी स्टेट होता है तो स्टेट और जो आपके सेंटर है इनके बीच में 60-40 का कंट्रीब्यूशन होता है, यानी 60 देगा सेंटर और 40 देता है जो कि रिलेटेड स्टेट होगा वो। और अगर आपका नॉर्थ ईस्ट का स्टेट है या फिर कोई हिमालयन स्टेट है जो बहुत ज़्यादा वेल्दी नहीं है, अभी डेवलप्ड नहीं हुआ है, थोड़ा सा डेवलपिंग फेज में है वो स्टेट, तो वहाँ पे आपका कंट्रीब्यूशन का जो रेशियो होता है वो होता है 90-10 का। क्यों? 90 आपका सेंटर देगा, 10 वहाँ पर स्टेट देता है।
लेकिन जो यूनियन टेरिटरीज हैं वहाँ पर हंड्रेड परसेंट जो फंडिंग होती है वो कौन देगा, वो सेंटर देता है। तो ध्यान रखेंगे पीएमएफएमई कैसी स्कीम है, एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है जिसमें जो वेल्दी स्टेट्स हैं उनके साथ में जो फंडिंग का रेशियो होगा वो सिक्सटी फोर्टी का होगा, लेकिन जो आपके हिमालयन या नॉर्थ ईस्ट के स्टेट हैं उनके साथ में नाइन्टी टेन का होगा, लेकिन जो यूनियन टेरिटरीज हैं उनके साथ में हंड्रेड परसेंट का होगा। ठीक, दूसरी चीज़ F P M F M E की ये है कि इसे कितने आउटले के साथ में, यानी कितना पैसा दिया जाएगा इसमें, तो दस हज़ार करोड़ रुपए दिए जाएंगे। कब तक के लिए दिए जाएंगे, तो पाँच साल के लिए है, पाँच साल में दिए जाएंगे आपके दस हज़ार करोड़ रुपए। किन सेक्टर्स को, आपके जो फूड प्रोसेसिंग सेक्टर्स हैं उनको। कब से कब तक, दो हज़ार बीस में शुरू हुई थी और दो हज़ार चौबीस पच्चीस में ख़त्म हुई है, तो दो हज़ार बीस से लेकर के चौबीस पच्चीस तक आपके दिए जाएंगे इसमें पैसे। ठीक, फंडिंग का रेशियो मैंने आपको बता दिया, सिक्सटी फोर्टी होगा, नाइन्टी टेन होगा और हंड्रेड परसेंट होगा यूटीज़ के लिए। ठीक है, चलते हैं आगे। नाउ नेक्स्ट कि एम क्या है इस स्कीम का। जो ये स्कीम पीएमएफएमई है इसका मेन एम देखिए बहुत सिंपल है। एम बस इतना है कि फूड प्रोसेसिंग जो सेक्टर है उसको और ज़्यादा बूस्ट करना, उसमें जो भी लोग लगे हुए हैं उनकी होने वाली समस्याओं को सुलझाना, सेल्फ हेल्प जो ग्रुप्स बने हुए हैं, फार्मर प्रोड्यूसिंग जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको बहुत ज़्यादा और बढ़ावा देते हुए फूड प्रोसेसिंग को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा देना, ज़्यादा से ज़्यादा और अच्छे से डेवलप करना। ठीक, ये इसका जो मेन एम है वो यही है। जो भी जैसे फूड प्रोसेसिंग आप लोग समझ रहे हैं, फूड प्रोसेसिंग का मतलब होता है कि जो भी हमारे पास, जैसे सपोज आम है तो आम से जैम बना देना, जेली बना देना, this is called food processing. Food को प्रोसेस करके पैकेज करके उसकी लॉन्ग लाइफ, उसको लाइफ लॉन्ग बना देना या उसकी लाइफ को बढ़ा देना। जो पेरिशेबल होता है फूड उसको नॉन पेरिशेबल बना देना या थोड़ी सी उसकी जो लाइफ है उसे बढ़ा देना, ये होता है मेनली फूड प्रोसेसिंग। तो वही इसका एम है कि जो भी समस्याएं आ रही हैं फूड प्रोसेसिंग में या फूड को प्रोसेस करने में, हर टाइप की समस्याएं, उन्हें इससे दूर करने की कोशिश की जाएगी इस स्कीम के अंतर्गत। उसमें रिसर्च भी शामिल होगा कि रिसर्च अगर करानी होगी तो रिसर्च भी शामिल होगी। ठीक है, नाउ नेक्स्ट देखते हैं, अगर हम कुछ मेन फीचर्स की बात करते हैं इस स्कीम के, तो इसमें आपका ये एम रखा गया है कि हम एक डिस्ट्रिक्ट, क्या एम रखा गया है कि one district वन प्रोडक्ट की बात की गई है, यानी हर डिस्ट्रिक्ट से एक प्रोडक्ट अच्छा निकालने की, उसकी प्रोसेस करने की कोशिश की जाएगी। तो मान लीजिए अगर किसी डिस्ट्रिक्ट में पोटैटो बहुत ज़्यादा होता है तो वहाँ पे कोशिश की जाएगी कि पोटैटो की प्रोसेसिंग ज़्यादा से ज़्यादा हो सके, बेहतर तरीके से हो सके। दूसरा इसमें इन्होंने टारगेट किया है जो भी एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं उन्हें टारगेट किया है। साथ ही साथ वेस्ट से वेल्थ बनाने पर भी इन्होंने फोकस किया है इस स्कीम के अंतर्गत सरकार ने। तीसरा, माइनर फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स जो बनते हैं या जो मिलते हैं उन पर भी सरकार का ध्यान है इस स्कीम के अंतर्गत। यानी इस स्कीम में एक तो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, यानी एक ज़िले से जो भी एक उत्पाद निकलता है उसको और बेहतर किए जाने की बात कही गई है। दूसरा ये कहा गया है कि जो भी हमारा वेस्ट हो जाती हैं चीज़ें, फूड आपका ज़्यादातर वेस्ट हो जाता है, तो उसे हम वेल्थ में कन्वर्ट कैसे करें, इस पर ध्यान दिया जाएगा। तीसरा फोकस किया गया है कि जो फॉरेस्ट से माइनर फॉरेस्ट जो निकलती हैं, जैसे कि हनी हो गया आपका, महुआ हो गया, ये सब क्या है, फॉरेस्ट प्रोड्यूस हैं। तो इन माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस को कैसे प्रोसेस किया जाए जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा वेल्थ लाई जा सके। तीसरा यहाँ पे फोकस किया गया है एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट को। एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट मतलब ऐसे डिस्ट्रिक्ट की बात की, मतलब ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स होते हैं जिनके अंदर पोटेंशियल है, उन डिस्ट्रिक्ट्स की कैपेसिटी है बेटर करने की, but due to some reason, due to some infrastructural problem, due to some financial problem वो बेटर अभी नहीं कर पा रहे हैं। तो इस पर भी ध्यान दिया गया है इस स्कीम के अंतर्गत। तीसरा यहाँ पर बात की गई है कि कैपेसिटी बिल्डिंग की जाएगी। जो लोग भी फूड प्रोसेसिंग सेक्टर में लगे हुए हैं उनकी क्षमता को बढ़ाया जाएगा और रिसर्च की जाएगी, शोध किया जाएगा जिससे कि और बेहतर तरीके से इस इंडस्ट्री को बनाया जा सके। ठीक, देखिए बेसिकली होता यह है कि फूड प्रोसेसिंग बहुत ज़्यादा आपकी हो रही है, हर गली हर मोहल्ले में हम देखते हैं फूड प्रोसेसिंग सेंटर्स हमारे लगे हुए हैं। चिप्स बनाए जाते हैं, पापड़ बनाए जाते हैं, आम का अचार, जेली, ये सारी चीज़ें बनाई जाती हैं, सॉस बनाया जाता है, बट उन लोगों को अपनी ब्रांडिंग करनी नहीं आती, तो वो लोग अपनी चीज़ें एक्सपोर्ट नहीं कर पाते, मार्केटिंग उसकी प्रॉपर नहीं हो पाती है। इन सारी बातों को इसमें ध्यान दिया जाएगा। ठीक, तो ओवरऑल आप लोगों को आई होप क्लियर हो गया होगा कि मेन एम इसका क्या है। नेक्स्ट, अब सवाल ये उठता है कि ठीक है, लेकिन पीएमएफएमई की ज़रूरत क्या पड़ी, हम लेकर क्यों आए? तो लेकर हम बेसिकली स्टूडेंट्स इसलिए आए या पीएमएफएमई स्कीम इसलिए लाई गई बिकॉज इंडिया की स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूं तो बहुत बड़ा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोवाइड कराती है आपकी फूड प्रोसेसिंग सेक्टर। अबाउट 74% आपका एम्प्लॉयमेंट जो है वो फूड प्रोसेसिंग सेक्टर से जुड़ा हुआ है। और वर्तमान समय में एट प्रेजेंट भारत में लगभग 25 लाख यूनिट्स ऐसी हैं जो कंट्रीब्यूट करती हैं इस सेक्टर्स के लिए। इसीलिए बहुत ज़रूरी हो गया कि आप इस इंडस्ट्री को बेहतर करें। और इन इंडस्ट्रीज़ के साथ में दिक्कत एक ये है कि इतना बड़ा एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कराती हैं, इतना सारा आपकी यूनिट्स हैं यहाँ पर, लेकिन इनकी बहुत छोटी-छोटी कुछ समस्याएं हैं। जैसे कि इनके पास मॉडर्न टेक्नोलॉजी नहीं है, इनके पास प्रॉपर इक्विपमेंट्स नहीं है, इन, अ, जो क्रेडिट है, इन्हें जो पैसा चाहिए अपनी इंडस्ट्री को लगाने के लिए या उसे और बढ़ाने के लिए वो नहीं मिल पाता। तो अगर इनकी ये छोटी-छोटी समस्याएं सॉल्व हो जाएं तो ये इंडस्ट्री और बेहतर एम्प्लॉयमेंट को जनरेट कर सकती है, पहली बात। दूसरी बात, नई और यूनिट लगाई जा सकती हैं जिससे कि हमारा जो एक्सपोर्ट है वो और बढ़ सकता है। ठीक है, इसीलिए ज़रूरत है कि हम एक ऐसी स्कीम लेकर के आएँ जो फूड प्रोसेसिंग सेक्टर्स पे काम करती हो। तभी प्रधानमंत्री जी की जो ये योजना आई पीएम एफएमई की स्कीम है वो लेकर के आए। ठीक, अब नाउ आपको यहाँ पर कुछ स्टैट्स दिए हुए हैं, कुछ आंकड़े दिए हुए हैं फूड इंडस्ट्री से रिलेटेड इंडिया की, जिससे भी हमें ये पता चलता है कि क्यों फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को बेहतर बनाने की ज़रूरत है। ठीक, तो आप लोग बस एक बार इस पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ लेंगे कि जो भारत है वो सिक्स्थ लार्जेस्ट है वर्ल्ड में अगर बात की जाएगी फूड एंड ग्रोसरी मार्केट की, तो इतना बड़ा बाज़ार है, तो यहाँ पर हमारे लिए अपने सामान को सेल कराने की या प्रोसेस्ड फूड को सेल कराने के लिए बहुत बड़ा बाज़ार और उसकी पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है। ठीक, तो ये सारी, ये तो आप लोग एक बार देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक, अब नाउ बात ये आती है कि जो अदर स्कीम्स हैं, ऐसा नहीं है कि पीएमएफएमई आपकी पहली स्कीम है और एकमात्र स्कीम है जो फूड सेक्टर के या फूड प्रोसेसिंग के फॉर्मलाइजेशन से रिलेटेड है। इसके अलावा भी आपकी दो तीन स्कीम है इम्पॉर्टेंट जो काम कर रही हैं ऑलरेडी, जिनमें से नंबर वन है प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव स्कीम। इसका बेसिकली एम क्या है या ये बेसिकली क्या काम करती है कि जैसे देखिए जो छोटी-छोटी यूनिट्स काम कर रही हैं फूड प्रोसेसिंग के लिए, तो एक कंपनी बन जाए, एक कंपनी बना ली जाती है और उस कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ये जो छोटी-छोटी यूनिट्स हैं इनका माल खरीद करके उसे बेचना और उनकी जो सेल है उसे इंक्रीज़ करना।
अगर कोई कंपनी ऐसा कर लेती है तो सरकार क्या करती है, उसे इंसेंटिव देती है। तो मेनली जो आपकी प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम ये है कि जो ये छोटी छोटी यूनिट्स फूड प्रोसेसिंग में लगी हुई हैं, ये प्रोडक्शन करती हैं, प्रोडक्शन के बाद में अपना उत्पाद लेकर के आती हैं। <coughs> एक कोई कंपनी बने और ये कंपनी इन सब के माल को खरीद करके उसे सेल करे, ठीक है। तो सेल अगर वो कंपनी बढ़ा देती है इनके माल की, तो सरकार क्या करती है, उस कंपनी को इंसेंटिव देती है कि आपने इनके माल की सेल बढ़ाई है, उसे एक ब्रांड बना दिया है, तो इसलिए आपको पैसा मिलेगा। तो ये है आपकी प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम कि इंसेंटिव दिया जाएगा अगर प्रोडक्शन बढ़ाया गया है तो, ठीक। एक है आपकी मेगा फूड पार्क स्कीम, ये भी आपकी फूड प्रोसेसिंग सेक्टर से ही रिलेटेड स्कीम है। इसमें बेसिकली सरकार का एम ये है कि कोई एक बड़ा एरिया ले लिया जाता है, वहाँ पर आपका इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड पार्क, आपका नाम ही फूड पार्क दिया हुआ है, तो वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड सारी फैसिलिटीज़ दी जाएंगी, मॉडर्न फैसिलिटीज़ दी जाएंगी। फूड प्रोसेसिंग के साथ साथ मार्केट भी पास में ही उपलब्ध होगा, उपलब्ध करा दिया जाएगा, या वहीं से सीधे एक्सपोर्ट भी कराया जा सके। ऐसी सारी चीज़ें एक ही पार्क में लगा कर के सरकार देती है, ऐसा डेवलपमेंट करती है सरकार। अगर सरकार नहीं कर पाती है तो वो प्राइवेट इंस्टीट्यूशन से कराती है, प्राइवेट कंपनी से कराती है और फिर उनको पे करती है सरकार। तो इस तरीके से एक पार्क बना दिया जाता है जहाँ पर फूड प्रोसेसिंग से रिलेटेड जितनी भी ज़रूरी चीज़ें हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर है, इक्विपमेंट्स हैं, ट्रेनिंग है, रिसर्च है, फाइनेंस की प्रोवाइड कराना है, सारी चीज़ें आपको वहीं उसी पार्क में मिल जाएंगी, सारी इन्फॉर्मेशन, सारी चीज़ें, और वहाँ पर फूड प्रोसेसिंग बहुत आसानी से हो जाए और ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट जो है वो बाहर निकल के आ पाए। तो मेन एम इसका यही है कि क्लस्टर बेस्ड अप्रोच। एक क्लस्टर बेस्ड अप्रोच का मतलब ये है कि एक आपकी जगह वहाँ पे क्लस्टर में बहुत बड़ी अमाउंट में सारे लोग काम कर रहे हैं, बड़ी संख्या में सारे लोग वहाँ पे काम करते हैं और किसी भी प्रोडक्ट को बना करके भारी मात्रा में बना करके तैयार करते हैं। तो ये दो स्कीम और हैं जो काम करती हैं फूड प्रोसेसिंग के लिए हमारे यहाँ पर। तीन हो गई हैं टोटल हमारे यहाँ फूड प्रोसेसिंग के लिए। और भी हैं, और भी इनिशिएटिव सरकार लेती रहती है हालांकि साथ के साथ समय समय पर, लेकिन ये इम्पॉर्टेंट है आपकी, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। नाउ अब सारा सेशन आप लोगों ने अच्छे से देखा होगा। Telegram ग्रुप आप लोग ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा, बिकॉज कई सारे ऐसे इवेंट्स हैं जो हमारे चल रहे हैं, जैसे बिग स्टोरी एक हमारा चलता है। एवरी डे मैं एक शॉर्ट डालती हूँ जिसमें मैं कोशिश करती हूँ कि वन मिनट में कुछ अच्छा सा आपको लर्न कराया जा सके जो आपके ध्यान में रहे और एग्जाम में आपको हेल्प हो जाए। प्लस साथ ही साथ सर भी करंट अफेयर्स की क्लास लेते हैं, प्लस सर जनरल स्टडीज़ के क्वेश्चंस हैं, एमसीक्यूज़, उनकी भी प्रैक्टिस कराते हैं। तो आप लोग ये सारे जो इनिशिएटिव्स यूट्यूब पर चल रहे हैं सबके लिए कम्प्लीटली फ्री हैं, तो इनका आप लोग फ़ायदा उठाइए। और civil academy के चैनल को अगर अभी तक आप लोगों ने लाइक, सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया है तो कर लीजिए, जिससे कि आपको सारे नोटिफिकेशन जो है यहाँ पर पड़ते हैं वो आपको समय-समय पर मिलते रहे और आपकी तैयारी को एक नया बूस्ट मिल सके। ठीक, चलिए अब डिस्कस करते हैं क्वेश्चन। एक आपका प्रीलिम्स का क्वेश्चन है इसी पूरे टॉपिक से रिलेटेड, ज़रा उसको देखते हैं हम लोग। ठीक, उसे देखते हैं ज़रा। क्वेश्चन हमें से पूछा गया है, फर्स्ट स्टेटमेंट है आपको दिया गया, स्टेटमेंट्स दिए गए हैं तीन, उन्हें कंसीडर करना है। पहला कह रहा है कि PMFME is a central sector scheme, तो नहीं, ये तो गलत हो जाएगा। पीएमएफएमई क्या है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि it was started with an rupees thousand crore outlay, तो ये भी गलत हो जाएगा बिकॉज ये टेन थाउजेंड करोड़ के आउटले से स्टार्ट की गई है। फाइव इयर्स तक टेन थाउजेंड करोड़ का आउटले है, जबकि यहाँ पे लिखा है थाउजेंड करोड़ का आउटले, गलत है। थर्ड स्टेटमेंट क्या है कि the nodal ministry of this scheme is ministry of agriculture, ये स्टेटमेंट भी आपका रॉन्ग है बिकॉज इसकी इंडस्ट्री, इसकी मिनिस्ट्री है मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग, तो थर्ड स्टेटमेंट भी गलत है। तीनों स्टेटमेंट आपके फॉल्स हैं, बट यहाँ पर पूछा गया है करेक्ट स्टेटमेंट, तो आपका आंसर हो जाएगा D, none of the above. तीनों में से कोई भी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट नहीं है, सारे के सारे फॉल्स हैं। ठीक, चलिए आज का वन डे वन न्यूज़ हमारा यहीं पे ख़त्म होता है। फिर से एक बार आपको बताना चाहूँगी कि अगर आप लोगों ने civil academy का Telegram चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और आ, आ, क्या कहते हैं इस, आ, इस सेशन को लाइक शेयर और लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए। Thank you so much.